आज फिर चीन बना दुनिया के लिए संकट का विषय। दुनिया को कोरोना जैसे संकट महामारी देने वाला चीन आज फिर चर्चा का विषय बना हुआ है। इसका कारण यह है कि बीते 29 अप्रैल को चीन के स्पेस एजेंसी के द्वारा 27 टन वाला लॉन्ग मार्च 5 बी रॉकेट को लॉन्च किया गया था, लेकिन अंतरिक्ष में अनियंत्रित हो जाने से इसके मलबा को गिरने का खतरा बना हुआ था। लेकिन नासा और चीन के कुछ स्पेस एजेंसियों ने इसका हवाले देते हुए कहा कि चीन के अनियंत्रित हुए रॉकेट लॉन्ग लॉन्ग मार्च का मलबा रविवार को पृथ्वी के वायुमंडल में प्रवेश कर गया और इसके मालदीव के पास हिंद महासागर में गिरने की खबर है। देश के स्पेस एजेंसी ने इसकी जानकारी देते हुए लोगों को और सरकार को हवाले देते हुए जवाब दिया है कि रॉकेट का मलबा कब और कहां गिरेगा। चीन के मैंड स्पेस इंजीनियरिंग कार्यालय ने बताया कि चीन के लॉन्ग मार्च फाइव रॉकेट का अवशेष बीजिंग के समय अनुसार दस बजकर चौबीस मिनट पर पृथ्वी के वायुमंडल में फिर से प्रवेश कर गए और वे बहत्तर पॉइंट सेवन डिग्री पूर्वी दिशांतर और 2.65 डिग्री उत्तरी अक्षांश में समुद्र के खुले क्षेत्र में गिरे। साउथ चाइना मॉर्निंग पोस्ट ने बताया कि ज़्यादातर अवशेष पृथ्वी के वायुमंडल में पुनः प्रवेश के दौरान ही जल गए। चीन के इस रॉकेट की मदद से अंतरिक्ष में बनाए जाने वाले अपने तियांगोंग स्पेस स्टेशन का पहला हिस्सा भेजा था। इस स्टेशन में उनतीस अप्रैल को दक्षिणी द्वीपीय प्रांत हैनान में विस्फोट हो गया था और नासा ने इसका खबर बताया कि इस पर भी कोई जान माल का खतरा नहीं होगा। तो ये आपका वीडियो कैसा लगा? आगे इस इस तरह का वीडियो जानने के लिए अचीवर पॉइंट यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।